एवरीवन, तो कैसे आप सब, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने ही चैनल Study Buddy में। तो आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कोड से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम आ रही है उस सारे प्रॉब्लम को दूर करने की इस वीडियो में कोशिश करूंगा कि आप अगर ए सब्जेक्ट किए हुए हैं तो आपको कौन सा कोर्स, कौन सा कोड सेलेक्ट करना है फॉर्म भरते वक्त, क्योंकि बहुत सारे मैसेज मेरे पिछले वाले वीडियो पर आ चुका है, मैं जवाब देते देते थक गया हूँ। तो मैंने कहा कि क्यों ना इस पर एक पर्टिकुलर एक वीडियो बनाया जाए जिसमें सिर्फ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए, जिससे कि क्या हो आपके जितने भी डाउट है सारे डाउट क्लियर हो जाए। तो आइए बात कर लेते हैं सबसे पहला जो कोड है उस कोड के बारे में कि इस कोड के इस कोड को कौन-कौन से सब्जेक्ट के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो पहला जो कोड है पी जीरो थ्री। तो पी जीरो थ्री पहले प्रोग्राम किस प्रोग्राम के अंतर्गत आता है, ये आता है बी एड। अब बी एड में क्या आता है, स्पेशल एजुकेशन। बी एड में क्या आता है, स्पेशल एजुकेशन। और स्पेशल एजुकेशन को दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला आपका है इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी और दूसरा आपका है विजुअल इम्पेयरमेंट। मतलब कोई इसमें अगर सिलेक्शन होने के बाद आप इसमें या इसमें किसी में भी जा सकते हैं। तो चलिए आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कि जो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी की क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन से बच्चे इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप साइंस स्ट्रीम से हैं, सोशल साइंस स्ट्रीम से है या ह्यूमैनिटीज से है तो उसके लिए आपको मास्टर Degree होनी चाहिए। अगर आप अगर इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो साइंस, सोशल साइंस, ह्यूमैनिटी वाले कैंडिडेट को, कैंडिडेट के पास मास्टर Degree होना चाहिए। अगर, अगर वो एमएससी किया हुआ है या फिर एमए किया हुआ है तो वही वो इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है, अब आते हैं दूसरे कैटेगरी के बच्चे, कौन-कौन से बच्चे। और हाँ, अगर किसी ने इंजीनियरिंग किया हुआ है तो वो भी इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी किया हुआ है तो वो भी अप्लाई कर सकता है, वो भी एलिजिबल है। अब आते हैं सेकेंड टाइप के बच्चे कौन से हैं। तो और देखिए इसमें जो सेकेंड क्राइटेरिया क्या है, सेकेंड क्राइटेरिया इसका ये है कि the candidate must have study one subject from the pedagogy course. तो उसको एटलीस्ट एक पेडागॉजी सब्जेक्ट पढ़ना होगा, मतलब पढ़-, पढ़ा हुआ होना चाहिए। अब देखिए पेडागॉजी सब्जेक्ट क्या होता है, वो तो बहुत सारे हैं, कौन से नहीं, मैं उसकी डायरेक्ट उसकी बात कर लेता हूँ। तो अगर आपने सोशियोलॉजी पढ़ा हुआ है या फिर साइकोलॉजी पढ़ा हुआ है तो सोशियोलॉजी और साइकोलॉजी आपके टीचिंग सब्जेक्ट में नहीं आते हैं। टीचिंग सब्जेक्ट में आते कौन कौन से हैं, देखिए टीचिंग सब्जेक्ट में आपका मैथ्स हो जाएगा, फिजिक्स हो जाएगा, केमिस्ट्री हो जाएगा, फिर उसके बाद आपका हिस्ट्री हो जाएगा, जियोग्राफी हो जाएगा, आ, ये क्या नाम है, पॉलिटिकल साइंस हो जाएगा। ठीक है, पॉलिटिकल साइंस हो गया। और फिर उसके बाद आपका उर्दू, हिंदी, इंग्लिश, अरबिक, ये सब क्या है आपके टीचिंग सब्जेक्ट हैं। ये सब सब आपके टीचिंग सब्जेक्ट है। अगर आपने ये सब किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल सिक्सटीन टीचिंग सब्जेक्ट है, सिक्सटीन टीचिंग सब्जेक्ट में कंसीडर होते हैं। तो एक वीडियो मैं लिंक नीचे दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं कौन-कौन से टीचिंग सब्जेक्ट हैं, वहाँ से आप जा सकते हैं।
चलिए, तो अब इसके बाद वही होना चाहिए और उसको एटलीस्ट 200 मार्क्स का पढ़ा होना चाहिए, 200 मार्क्स का, एटलीस्ट 200 मार्क्स का पढ़ा होना चाहिए। अब कहेंगे सर ये 200 मार्क्स का कुछ जो फंडा वो समझ में नहीं आया, थोड़ा इसको क्या आप थोड़ा सा और एलिबरेट करके बताएंगे। तो देखिए जो 200 मार्क्स का जो फंडा है, तो आपका अगर एनुअल सिस्टम है, मान लीजिए कि आपका एनुअल सिस्टम था, एनुअल है, तो एनुअल में क्या होता है कि 3 साल का एक कोर्स होता है। तो अब हमने एक कोर्स को 3 साल में बांट दिया, first year, second year, third year, first year, second year और थर्ड ईयर। तो अभी मैं एनुअल वाले की बात कर लेता हूँ, फिर उसके बाद सेमेस्टर का भी आएगा, तो सेमेस्टर वाले भी घबराए ना, सेमेस्टर वाले थोड़ा सा पेशेंस रखें। तो एनुअल सिस्टम में क्या होगा कि आपको वो टीचिंग सब्जेक्ट, आपको टीचिंग सब्जेक्ट एटलीस्ट 2 साल पढ़ा होना चाहिए, क्योंकि पहले साल में 100 मार्क्स हो जाएगा और दूसरे साल में 100 मार्क्स हो जाएगा। <clears throat> तो हंड्रेड हंड्रेड कितना हो जाएगा, 200 मार्क्स हो जाएगा। अब इसके बाद हंड्रेड हंड्रेड टू हंड्रेड मार्क्स का पढ़ा होना चाहिए। अगर 300 मार्क्स का पढ़ा हुआ तो फिर तो और अच्छी बात है, अगर तीनों साल वही सेम सब्जेक्ट पढ़ा है तो फिर तो बहुत अच्छी बात, बात है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन उसे एटलीस्ट दो सब, दो साल पढ़ा होना चाहिए वो टीचिंग सब्जेक्ट। लाइक अगर उसने हिंदी पढ़ा है तो 2 साल हिंदी पढ़ा होना चाहिए, इंग्लिश पढ़ा है तो 2 साल हिंदी पढ़ा होना चाहिए। और सेमेस्टर की बात कर ले तो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, मतलब 4 सेमेस्टर, या तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ में पढ़ाओ या फिर सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ, हालांकि ऐसा कुछ होता नहीं है। आपको क्या मिलेगा सीधे थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, कुछ ऐसे मिलेगा। <clears throat> या तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ में पढ़ाओ या second third, third fourth fifth six में पढ़ाओ, या फिर छः, छः के छः सेमेस्टर पढ़ाओ, तो भी वो क्या होता है उसमें काउंट हो जाएगा। तो ये दो hundred, I think, two hundred marks का जो है क्राइटेरिया है, आपको समझ में आ गया होगा कि 200 मार्क्स कहना क्या चाह रहा है। अब आइए थर्ड क्वाल-, थर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड क्या है, तो देखिए सबसे बड़ी मसला होती है कॉमर्स वाले बच्चों के साथ कि आ, सर हमने कॉमर्स तो कर लिया, बीएड करना चाहते हैं, अब दिल नहीं लग रहा है, चले सोच रहे हैं कि अब टीचर बन जाए, बीएड कर ले, क्योंकि और बाकी में जॉब नहीं मिल रहा है, तो सोच रहे हैं इसी में थोड़ा ट्राई करें, तो क्या हम एलिजिबल है कि नहीं है। तो देखिए बीकॉम वाले बच्चे एलिजिबल है, बीकॉम वाले बच्चे एलिजिबल है, लेकिन उनके लिए भी एक क्राइटेरिया लगा दिया गया है कि 200 मार्क्स का आपने कोई एक टीचिंग सब्जेक्ट पढ़ाओ। और, और जो ये आएंगे ये क्या सोशल साइंस के अंतर्गत आ जाएंगे। ये तो रहा स्पेशल एजुकेशन, बाकी इनके लिए एक आगे भी एक, एक आगे भी एक कोड है जिसको सेलेक्ट कर सकते हैं बीकॉम वाले, स्पेशली बीकॉम वाले बच्चे, ठीक है। तो ये तो हो गया। और फिर उसके बाद 50, मिनिमम जो है मार्क्स आपके 55% होने चाहिए वो सभी कोर्सेज़ के लिए, सभी कोर्सेज़ के लिए मिनिमम 50% है, मिनिमम 50% किसी भी कोर्स के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो एटलीस्ट आपके पास 50% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप उस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज अप्लाई नहीं कर सकते। तो चलिए अब हमने किसकी किसकी हमने बात किया, हमने बात किया है इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी की। अब आइए बात कर लेते हैं बीएड स्पेशल जो कि विजुअल इम्पेयरमेंट के लिए। तो इम्पेयरमेंट के लिए कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो देखिए उसके लिए क्या मांगा था आपसे, मास्टर Degree. यहाँ से बैचलर Degree से ही काम हो जा रहा है। बैचलर Degree होना चाहिए किसमें, साइंस में, सोशल साइंस में, ह्यूमैनिटीज़ में, और फिर उसके बाद सेम वही कंडीशन है। फिर बाकी है कि आप इंजीनियरिंग किए तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और 50% मार्क्स है तो भी चलेगा, 50% मार्क्स है तो भी चलेगा। और ओ बी सी के लिए और ई डब्ल्यू एस बाकी जिनके पास सर्टिफिकेट है उनके लिए थोड़ा कि 5% का रिलैक्सेशन दे दिया गया कि 45% भी अगर आप हैं तो आप फिर भी अप्लाई कर सकते हैं, इनके लिए भी 45% भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो, अ, 200 मार्क्स का जो क्राइटेरिया ऊपर जो मैंने एक्सप्लेन किया सेम वही है, सेम वही है, ठीक है। फिर उसके बाद, अ, सेम वही बी कॉम के लिए भी, अगर बी कॉम वाले बच्चे हैं तो सेम जो ऊपर वाली क्राइटेरिया है वो नीचे वाली, बस एक क्राइटेरिया एक्स्ट्रा हो गया है कि इसमें जो है, इसमें मास्टर वाले अगर इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी करना है तो आपको मास्टर पहले करनी पड़ेगी, देन आप इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अ, नहीं तो अगर आपने मास्टर नहीं किया, आप बैचलर के बाद ही बीएड करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, विजुअल इम्पेयरमेंट के लिए अप्लाई करना होगा। तो यहाँ से अगर हम देख सकते हैं, सीधे सीधे देख सकते हैं कि विजुअल इम्पेयरमेंट में, अ, इम्पेयरमेंट के लिए क्या होगा, अ, लोग ज़्यादा अप्लाई करेंगे, क्योंकि मास्टर से ज़्यादा लोग बैचलर में आते हैं और बैचलर के लोग ज़्यादा अप्लाई करेंगे। चलिए अब चलते हैं जो हमारा तो कोर सब्जेक्ट है उसकी तरफ चलते हैं। <clears throat> आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं जो code number P zero four है, पी जीरो फोर है जिनका पेडागॉजी कोर्स क्या होगा, सोशल साइंस, सोशल साइंस। अब सोशल साइंस वाले बच्चे, अ, को कौन, कौन सा कोड सेलेक्ट करना है, C O Q P zero four select करना है। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि, अ, candidate with at least 50% marks होने चाहिए, आइदर बैचलर Degree या फिर मास्टर Degree में। अगर बैचलर Degree में 50% नहीं बना, कुछ कम हो गया तो कोई बात नहीं, मास्टर अगर आपके पास है, मास्टर Degree है, उसमें 50% से ज़्यादा होगा तो भी आप ले सकते हैं। तो बैचलर Degree या मास्टर Degree में 50% मार्क्स होने चाहिए। और कौन-कौन से स्ट्रीम के बच्चे से अप्लाई कर सकते हैं सोशल साइंस के लिए, सोशल साइंस के लिए तो एक है आपका सोशल, अ, साइंस वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, सोशल साइंस वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ह्यूमैनिटीज़ वाले अप्लाई कर सकते हैं, और एक बड़ी बात कॉमर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो कॉमर्स वाले बच्चे P, अ, C O Q P zero three के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आगे जाके कंडीशन लग जाएगा, आगे जाके क्या लग जाने वाला है, एक कंडीशन लग जाने वाला है। और साथ ही साथ जिन्होंने इंजीनियरिंग कर रखा है, अगर उनके 55% मार्क्स है, अगर वो चाहते हैं बीएड करना तो, अ, जो पेडागॉजी कोर्स अपना जो है सोशल साइंस ले सकते हैं। ये तो रही पहली क्राइटेरिया। अब आते हैं दूसरी क्राइटेरिया। ये दोनों होने चाहिए, दोनों होगा तभी आप अप्लाई कीजिएगा, अदरवाइज अप्लाई मत कीजिएगा, पैसे व्यर्थ जाएंगे। फिर a candidate must have study at least one school subject. School subject वही टीचिंग सब्जेक्ट, स्कूल सब्जेक्ट वही है टीचिंग सब्जेक्ट जो हमने बताया है, एट द ग्रेजुएशन लेवल और post graduation as a main subject. तो देखिए जो अगर इस, अ, पेडागॉजी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं सोशल साइंस, तो उनमें क्या बोला है कि वो ग्रेजुएशन में क्या होना चाहिए, उसे स्कूल सब्जेक्ट, एक स्कूल सब्जेक्ट होना चाहिए, एक स्कूल सब्जेक्ट जिस स्कूल सब्जेक्ट के लिए वो अप्लाई करना चाहता है। सपोज that हमने क्या किया, हमने इंग्लिश किया है, ठीक है, हमने इंग्लिश लिया है, तो उसे इंग्लिश मतलब उसका मेन सब्जेक्ट होना चाहिए तो ही वो अप्लाई कर सकता है। अगर इंग्लिश किया हुआ तो इंग्लिश उसका मेन सब्जेक्ट होना चाहिए तो ही वो अप्लाई कर सकता है, अदरवाइज अप्लाई नहीं कर सकता। क्योंकि आगे जाके तो हम क्लियर मेंशन कर दिया है कि एज अ मेन सब्जेक्ट, तो उसका as a main subject honours होना चाहिए। मेन सब्जेक्ट मतलब ऑनर्स, उस सब्जेक्ट में उसका ऑनर्स होना चाहिए। जैसे कोई हिस्ट्री ऑनर्स का है तो अप्लाई कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर कोई इकोनॉमिक्स का है तो इकोनॉमिक्स ऑनर्स का है तो अप्लाई कर सकता है, या तो उसने बैचलर Degree में पढ़ रखी हो या फिर मास्टर Degree में पढ़ रखी हो तो भी अप्लाई कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ से I think social science वाले बच्चों का जो भी कन्फ्यूजन रहेगा अब दूर हो जाएगा। तो सोशल साइंस वाले बच्चों को क्या करना है कि बैचलर Degree या मास्टर Degree अगर उनके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब ये नेक्स्ट चलते हैं जो हमारे पास कोड नंबर, देखिए जो हमारे पास code number P zero five है, पी जीरो फाइव, इनका जो पेडागॉजी सब्जेक्ट वो लैंग्वेज है। तो लैंग्वेज में सिर्फ इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत, बस यही तीन लैंग्वेज को डी वाले कंसीडर कर रहे हैं, बाकी और जो लैंग्वेज है उनको नहीं ले रहे हैं, बस तीन लैंग्वेज को ले रहे हैं, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत। तो अब इसके बाद बाकी जो क्राइटेरिया क्या है इसके बाद की बस हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत, तो एक तरीके से जितने, जितने दो साल, दो, टू हंड्रेड मार्क्स होने चाहिए, टू हंड्रेड मार्क्स का पढ़ा होना चाहिए। मतलब वही दो साल, दो साल अगर तीन साल के कोर्स में दो साल अगर उन्होंने पढ़ा है तो इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत लिए अप्लाई कर सकते हैं। एटलीस्ट, एटलीस्ट दो साल होना चाहिए, दो साल से ज़्यादा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और इसके बाद, इसके बाद मेन कन्फ्यूजन तो यहाँ आता है, मेन कन्फ्यूजन तो सभी बच्चों को यहाँ आता है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है पी जीरो सिक्स और अगर कोर्स की बात करें तो आता है mathematics, अगर कोर्स की बात करें पेडागॉजी तो आता है mathematics, और लेकिन आगे जाएंगे ना तो इसमें, आ, इसके साथ लगा हुआ आता है mathematics इसके साथ, और इसके साथ लगा हुआ आता है साइंस। जब आप फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म भरते वक्त आपको दिखाई देगा कि C O Q P zero six के आगे साइंस लिखा होगा, इसके आगे साइंस लिखा होगा, और C O Q P zero seven इसके आगे mathematics लिखा होगा। पता नहीं किस नशे में बनाए हैं, अब, अब कहाँ गलती है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख के फॉर्म भरना है, हमें तो कोर्ट पर जाना नहीं है, कोर्ट देखना है, लेकिन उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और उसका पेडागॉजी कोर्स क्या है, हमें वो देखना है। तो देखिए अगर जो mathematics वाले बच्चे हैं, mathematics वाले, तो इनका पेडागॉजी क्या होगा, जिन्हों जिन्होंने अप्लाई किया है, मतलब जो सेलेक्ट करेंगे C O Q P zero six, जो पी जीरो सिक्स के लिए अप्लाई करना चाहेंगे या फिर उस कोड सेलेक्ट करेंगे तो वो किसके टीचर बनेंगे, वो mathematics के टीचर बनेंगे, वो mathematics के टीचर बनेंगे। और उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि mathematics होना चाहिए, या तो बी ए में या बी ए की हो या फिर एम ए की हो इन mathematics, या फिर बी कॉम की हो, पास या फिर ऑनर्स कुछ भी हो तो भी चलेगा, अगर पास कोर्स भी है तो भी चलेगा, ऑनर्स है तो भी चलेगा। तो अगर mathematics वाले बच्चे हैं तो वो अपना code C O Q P zero six apply करेंगे, वहाँ पर सेलेक्ट करेंगे।
फिर लास्ट में जो आता है zero seven, P zero seven. अब पी जीरो सेवन क्या है, तो इनका पेडागॉजी सब्जेक्ट जो है वो साइंस है, इनका जो पेडागॉजी सब्जेक्ट है साइंस है। इनके पास बायोलॉजी, केमिस्ट्री या इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड साइंस या फिर फिजिक्स है, तो ये अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास बायोलॉजी, केमिस्ट्री, इंटीग्रेटेड साइंस या फिजिक्स है तो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की जो क्राइटेरिया है सेम ऊपर वाली है, सेम ऊपर वाली है कि 50% होने चाहिए मार्क्स, और आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा हो या फिर आपने बीएससी या फिर कोई और जो भी equivalent कोर्स कंप्लीट कर रखा हो, और एटलीस्ट दो सौ, दो सौ मार्क्स का आपने पढ़ रखा हो, 200 मार्क्स का पेडागॉजी सब्जेक्ट। देखिए बायोलॉजी पेडागॉजी सब्जेक्ट है, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिर फिजिक्स, ये सब पेडागॉजी सब्जेक्ट है, mathematics भी पेडागॉजी सब्जेक्ट है। तो इसको 2 साल तक पढ़ा होना चाहिए, एटलीस्ट कम से कम 2 साल तक पढ़ा होना चाहिए, तो आप इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप काफ़ी हद तक मैं कामयाब रहा हूँ आप लोग को समझाने में। जो भी कोर्स से रिलेटेड जो भी परेशानी रही होगी, सी ओ, एक बार इसको फिर से लिख देते हैं, C O Q P zero one, P zero two, P zero three, P zero four, P zero five, one तो था ही नहीं, सॉरी वन तो था ही नहीं, हम तो यहाँ से स्टार्ट किए थे 3 4 5 6 7 से। तो इनसे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रही होगी आई थिंक आप लोग का प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गया होगा। बाकी अगर कहीं थोड़ा प्रॉब्लम अभी भी रह गई हो तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इसी तरीके का वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब कभी नया वीडियो मैं अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन मिलता है, मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए। और हाँ, एक बात और, एक बात और, अगर आपको इसकी तैयारी करनी है तो कहाँ जुड़ना है, तो देखिए डेली मैं क्विज़ लेता हूँ, डेली मैं क्विज़ लेता हूँ डिस्कशन ग्रुप पर, आप यहाँ जुड़ जाइए। बाकी कोई क्वेरी है तो आप डायरेक्ट पूछ सकते हैं, यहाँ पर जुड़ जाइए। डेली क्विज़ होता है जिससे आपका रिवाइज हो जाएगा। रीजनिंग के हो गए या फिर जी रीजनिंग का हो गया, करंट अफेयर हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया, डेली हो, कुछ ना कुछ होता रहता है। mathematics से रिलेटेड हो गया, साइंस से रिलेटेड हो गया, तो कुछ ना कुछ होता रहता है, तो आपको बहुत इससे बेनिफिट मिलने वाला है। तो आप अगर जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। अ, जो लिंक है मैं, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा और टॉप के कमेंट में भी दे दूंगा, वहाँ से आप इजीली जुड़ सकते हैं। तो आइए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching.